तो कैसे और तुम लोग तुम लोगों का फिर एक बार स्वागत हो चुका है तुम्हारे फेवरेट चैनल RishiRich में। आज फिर से हम लोग आ चुके हैं हमारे Minecraft वर्ल्ड में, और जो प्यार तुम लोगों ने मेरे पिछले वीडियो को दिखाया है, इसीलिए मैं तुम सबके लिए एक और Survival base लेके आया हूँ, जो बनाने में बहुत ईजी होने वाला है, पर दिखने में उतना ही प्यारा होगा। यहाँ पे तुम सब लोग देख सकते हो हमारे पिछले वीडियो वाला मिनी बेस, जो कि तुम लोगों को बहुत पसंद आया, और उसके पीछे हमारा बड़ा वाला वुडन मैंशन। तो अगर तुम लोगों में से किसी ने भी ये दोनों वीडियोस मिस किए हो तो उनके लिए लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और आई बटन में भी लिंक दे दूंगा, तो जाके उन वीडियो को भी ज़रूर देखना, क्योंकि वो भी Survival base काफ़ी ईजी है और तुम देख ही सकते हो कि कितने बढ़िया दिख रहे हैं। तो अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते और हमारा आज का Survival base बनाना शुरू करते हैं। आज का ये बेस भी वुडन बेस होने वाला है, क्योंकि सर्वाइवल में अगर हम देखें तो वुड बहुत ईजीली मिल जाता है और सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में वही अवेलेबल होता है। वैसे अगर तुम चाहते हो कि मैं वुड को छोड़ के स्टोन बेसिस बनाऊं, क्योंकि स्टोन भी बहुत इजीली मिल जाता है, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं नेक्स्ट टाइम तुम्हारे लिए स्टोन बेस बनाऊंगा। आज का हमारा बेस बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे ओक, ओक लॉग यूज़ कर रहा हूँ। तुम लोग तुम्हें जो पसंद हो, मतलब अपने बेस के लिए जो बॉर्डर तुम बनाना चाहते हो, तुम लोग वो यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे ओक लॉग्स बहुत इजीली मिल जाते हैं, इसीलिए मैं ओक लॉग्स यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, सबसे पहले एक स्ट्रेट लाइन में ग्यारह ओक लॉग्स लगा लिए और फिर यहाँ पे छः लॉग लगा दिए। इससे हमारा सिक्स क्रॉस इलेवन का एक शेप बन चुका है नीचे, जिसमें हमारा पूरा बेस आ जाएगा। अब मैं फिर से यहाँ पे ओक लॉग्स ले रहा हूँ और इससे यहाँ पे पाँच ओक लॉग लगा रहा हूँ। मतलब टोटल इसकी हाइट सिक्स ब्लॉक्स है, नीचे का एक ब्लॉक और उसके ऊपर फिर से हम लोग पाँच लॉग्स लगा रहे हैं। और इसके बाद मुझे क्या करना है, ऐसा ही सेम चारों तरफ बनाना है, चारों कॉर्नर में, और उनको ज्वाइन करना है। उससे पहले मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं प्लैंक ले रहा हूँ और इसको इस शेप में बना, एक एल शेप बना रहा हूँ। इसके बाद मुझे क्या करना है, यहाँ पे जो नीचे ग्रास है वो पूरी मैं निकाल दूंगा और इनको प्लैंक से चेंज कर लूँगा। देखिए इस तरह। अब मैंने नीचे पूरे प्लैंक्स लगा दिए। अब यहाँ पे क्या करना है, दो ब्लॉक छोड़ के मुझे फिर से एक और पिलर बनाना है। वैसे ही हमें क्या करना है, ये पिलर बनते ही सेम पिलर हमें आगे की तरफ बनाना है, दो ब्लॉक्स छोड़ के। जो दो ब्लॉक हम बीच में छोड़ रहे हैं उसमें होगा हमारा बेस का एंट्रेंस, जहाँ पे हम लोग हमारा डोर बनाएंगे। अब वैसे ही हमने फिर से यहाँ पे पांच ब्लॉक्स लगा दिए। अब मैं दोनों आखिरी पिलर भी बना लेता हूँ, जो अंत वाले दोनों कॉर्नर पे होंगे। तब तक तुम लोग जाके इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, मुझे कमेंट में बता सकते हो कि तुम्हें Minecraft में क्या बनाना है, और तुम्हें ऐसे वीडियोस पसंद आते हो और तुम लोग हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि हमारे चैनल पे ऐसी वीडियोस आती रहती हैं। अब यहाँ पे मेरे छः के छः पिलर कंप्लीट हो चुके हैं। अब मैं क्या करूँगा, इन सबको बीच से ज्वाइन कर लूँगा।
तो इसमें भी हम लोग फिर से ओक लॉग्स यूज़ कर रहे हैं। तुम लोग इसको अलग पैटर्न में बना सकते हो। देखिए अब हमारा पूरी तरह से बेस जॉइंट हो चुका है। अब नीचे से एक ब्लॉक छोड़ के मुझे फिर से इन तीन साइड को ओक लॉग से एक बॉर्डर बनाना है, तो वो भी मैं फटाफट कर लेता हूँ। तो इसमें भी अगर तुम लोग ये बॉर्डर नहीं बनाना चाहते, मतलब हमारा बेस कैसे होने वाला है, दो फ्लोर्स का होने वाला है, तो ये बॉर्डर मैं ऐसे लगा रहा हूँ जिससे हमारा बीच का फ्लोरिंग है वो नहीं दिखाई देगा। पर अगर तुम लोग ये नहीं चाहते और इसको कम्प्लीटली एक, एक ही लेवल में बना के पूरा ग्लास से कवर करना चाहते हो तो वो भी सही है। यहाँ पे अब मेरी ये बॉर्डर भी कंप्लीट हो चुकी है और मैंने यहाँ पे स्लैब्स ले लिए ओक के, जिससे मैं एक डिज़ाइन करने वाला हूँ पीछे की तरफ। पीछे नहीं, जो बची हुई हमारी, जैसे हमने तीन उस तीन साइड में एक बॉर्डर बनाई, वैसे इस साइड में हम लोग एक डिज़ाइन बनाएंगे और फ्रंट साइड में हमारा डोर होने वाला है। तो यही डिज़ाइन में बाकी दोनों साइड फॉलो कर लेता हूँ फटाफट से। अब जल्दी से मैं दोनों साइड कर लेता हूँ और तुम्हें मिलता हूँ। अब देखो मैंने दोनों साइड कंप्लीट कर लिया है और यहाँ पे जो हमारी ओक्स प्लैंक्स लगाई थी हमने, उसको मैं पूरा ऊपर तक लेके जाने वाला हूँ, उसको भी मैं फटाक से कर लेता हूँ। देखिए वो पूरी की पूरी ओक प्लैंक्स मैंने ऊपर तक लगाई है और यहाँ पे अब मैं डोर के लिए जगह बना रहा हूँ। तो मैंने फिर से दो ओक प्लैंक्स लगाई और नीचे हम लोग स्टेयर्स लगा देंगे। ये जल्दी जल्दी में दो दो लग रहे हैं, ठीक है। ये हमारे अंदर आने के लिए स्टेयर बन चुकी है। अब यहाँ पे होने वाला है हमारा डोर और जो हमने डिज़ाइन पीछे फॉलो की वही मैं यहाँ पे फटाफट बना लेता हूँ। देखिए वो डिज़ाइन मैंने फिर से फॉलो करके कंप्लीट कर लिया है। अब बचा है बस हमारा दरवाज़ा लगाना। तो मैं अंदर चले जाता हूँ और अंदर से अपना डोर लगा देता हूँ, जिससे हमारा बेस ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। देखिए अब काम बचा है वो है हमारे ऊपर से छत कंप्लीट करना। देखिए यहाँ पे मैंने फिर से स्लैब यूज़ की और पूरी छत कंप्लीट कर ली। अब यहाँ पे मैं ट्रैप डोर्स यूज़ कर रहा हूँ। तो ये जो भी हमारा बॉर्डर है जो हमने वुडन लॉक से बनाया है, उसके आसपास में कॉर्नर्स पे और जहाँ जहाँ हमने बीच में बॉर्डर बनाई है वहाँ हर जगह मैं ट्रैप डोर्स लगाने वाला हूँ। ये बस एक डेकोरेशन के लिए थोड़ा सा अलग दिखता है इससे, तो इसीलिए अगर तुम लोग ट्रैप डोर्स नहीं लगाना चाहते तो ऐसा कुछ है नहीं कि इसको ज़रूरी लगाना है। देखो मैंने हर लग-, हर जगह ट्रैप डोर्स लगा दिए, ये बस एक अच्छा लुक ला रहा है, तो इसीलिए मैं ट्रैप डोर्स यूज़ कर रहा हूँ। अब हमारा जो काम है वो है अंदर जाके फर्स्ट फ्लोर से ऊपर जाने के लिए एक लैडर लगाना है और फिर फर्स्ट फ्लोर का फ्लोर भी बनाना है। उससे पहले हम लोग क्या करते हैं, बाहर एक स्टेयर लगा देते हैं, क्योंकि अंदर बाहर जाने के लिए ऐसे हम लोग बार बार कूद के तो नहीं आ सकते। और इसके साइड में एक मैं एक लॉग रख रहा हूँ, तो वहाँ पे मैं एक लाइट मतलब लैंटर्न रखूँगा, जिससे हमारे घर के एंट्रेंस पे भी थोड़ा ब्राइट रहेगा। और अगर हम Survival base बना रहे हैं तो सबसे इम्पोर्टेंट सबको पता है बेस के आसपास लाइट लगाना है।
तो इसीलिए वहाँ पे मैं लैंटर्न लगाने वाला हूँ। और यहाँ पे देखिए अभी हम लोग लैडर यूज़ कर रहे हैं ताकि हम लोग ऊपर जाने के लिए एक जगह बना सके। और अभी हम लोग क्या करते हैं, स्लैब लेते हैं फटाफट और यहाँ से इसका फ्लोर बना लेते हैं। देखिए मैंने पूरा स्लैब लगा लिया है और यहाँ पे हमारा फर्स्ट फ्लोर और ग्राउंड फ्लोर में एक पार्टीशन बन चुका है। अब हम लोग क्या करते हैं, ग्लास लेते हैं और यहाँ पे पूरी तरह से मैं ग्लास लगाने वाला हूँ, जैसे हमें बाहर का लुक मिलेगा, हम लोग आराम से अंदर बाहर देख सकते हैं और बेस बहुत डिफरेंट लग रहा है। देखो मैंने पूरी तरह से ग्लास से इसको कवर कर लिया है। अब कितना बढ़िया दिख रहा है हमारा बेस। ये बेस बनाने के लिए मुझे वुड के अलावा कोई मटेरियल यूज़ ही नहीं करना पड़ा। ग्लास जो कि मैं यूज़ कर रहा हूँ वो आराम से हमें सैंड से मिल जाता है और वुड हमें जितना चाहिए उतना मिल जाता है। इसीलिए मैंने एक ये सर्वाइवल घर बनाया, Survival base तुम ऐसे कह सकते हो। अब बस डेकोरेशन बच जाए, पूरा बेस हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो वैसे मैं हर बार कहता हूँ तुम लोग अपनी तरह से अपने बेस को डिज़ाइन कर सकते हो, और अगर तुम्हें कोई आइडिया नहीं आ रही तो तुम लोग जैसे मैंने डिज़ाइन किया है वैसे ही इसका इंटीरियर कर सकते हो। वैसे इतना ज़्यादा मैं इसको डेकोरेट नहीं कर रहा हूँ, पर हमारे बेस में जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हमें सर्वाइव करने के लिए चाहिए वो सब मैं इसमें लगाने वाला हूँ। क्योंकि ये Survival base में मोस्टली हमारे बिगनर्स के लिए बनाता हूँ और उस टाइम हम जब हम गेम शुरू करते हैं हमारे पास ज़्यादा सामान नहीं होता, तो इसीलिए मैं Survival base में इतना डेकोरेशन नहीं करता। पर जब मैं मॉडर्न हाउस बनाऊंगा या फिर मैंने जो मॉडर्न हाउस बनाए हैं उसमें मैं बहुत सारे डेकोरेशन करता हूँ, क्योंकि मॉडर्न हाउस हम लोग तभी बनाते हैं जब हमारे पास बहुत सारे मटेरियल होते हैं, तो उसको डेकोरेट करना बिल्कुल बनता है। तो जब तक मैं अपना बेस डेकोरेट कर रहा हूँ, और अगर तुम लोग इस वीडियो को यहाँ तक देख ही चुके हो तो बिल्कुल तुम्हें ये वीडियो पसंद आया होगा। और अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताना तुम्हें इस बेस को देख के क्या लग रहा है, और अगर तुम्हें और ऐसे बेस चाहिए तो भी मुझे कमेंट करके बताना। और जो भी लोग हमारे चैनल पे पहली बार आए और उन्हें ऐसी वीडियोस पसंद आती है तो उनसे मैं कहना चाहूँगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि हमारे चैनल पे ऐसी वीडियोस बहुत आती रहती है। इस तरह से मैंने अपने फर्स्ट फ्लोर में काफ़ी अच्छा डेकोरेशन कर लिया है, और ये जो गैप यहाँ पे रखा है वहाँ पे मैं बैरल यूज़ कर रहा हूँ। बैरल भी हम लोग एक चेस्ट के तरह यूज़ कर सकते हैं और उसमें उतनी स्पेस होती है जितनी चेस्ट में होती है, पर उसको हम लोग दीवार पे लगा सकते हैं स्ट्रेट, और चेस्ट हम लोग नहीं लगा पाते। और अगर हम लोग मैं यहाँ पे चाहता चेस्ट लगाना तो दो ही लगा सकता, इसीलिए मैंने यहाँ पे बैरल यूज़ किया है और बैरल भी ईजीली बन जाता है। अब हमारा फर्स्ट फ्लोर का काम हो चुका है, हम लोग जल्दी से जाके मटेरियल ले लेते हैं। और मैं यहाँ पे बहुत सारे लैंटर्न लगा रहा हूँ क्योंकि वो बेस के अंदर थोड़ा लाइट रहेगा।
अब मैं यहाँ पे मटेरियल लेके आ चुका हूँ हमारे ग्राउंड फ्लोर के लिए, जहाँ पे मैंने क्राफ्टिंग टेबल रखा है। मैं यहाँ पे चेस्ट बनाऊँगा, मतलब ग्राउंड फ्लोर जो है वो हम लोग क्या करने वाले हैं, हमारा स्टोरेज एरिया बनाएंगे और उसमें हम लोग हमारे क्राफ्टिंग टेबल रखेंगे, फर्नेस रखेंगे, यानी हमारे काम वाली चीज़ है। और ऊपर हमारा आराम से बेडरूम होगा। तो यहाँ पे मैं फिर से बैरल रख रहा हूँ जहाँ पे मैं लैंटर्न रख सकता हूँ, यानी ग्राउंड फ्लोर पे भी थोड़ा ब्राइट रहेगा। तो हम लोग फटाफट बाकी सारी चीज़ें भी रख देते हैं। यहाँ पे अगर तुम लोग अपना ये जो मैं रख रहा हूँ, जैसे स्मोकर रख रहा हूँ या फिर फर्नेस रख रहा हूँ, यार ये नहीं रखना चाहते और यहाँ पे तुम्हें कोई और आइडिया चाहिए, तो यहाँ पे मैं एक सजेस्ट कर सकता हूँ। यहाँ पे अपने ग्राउंड फ्लोर में तुम लोग यहाँ पे वुड प्लैंक्स यूज़ नहीं करके यहाँ पे तुम लोग अपना Farm बना सकते हो, वो भी एक अच्छा आइडिया रहेगा। देखिए हमारा बेस कितना प्यारा लग रहा है, पूरी तरह कंप्लीट हो चुका है और कितना ईजी है सर्वाइवल में बनाना। तुम लोग इसको ज़रूर ट्राई करना बनाना, क्योंकि ये बहुत प्यारा दिख रहा है और इसमें जो भी सामान हमें सर्वाइवल के लिए चाहिए सब कुछ है। अब एक बार हम लोग फिर से हमारे पूरे घर को अंदर से देखते हैं। ये हमारा ग्राउंड फ्लोर है जहाँ पे बहुत सारी जगह है और तुम लोग इसमें और भी क्रिएटिव बन सकते हो। और ये हमारा प्यारा बेडरूम जिसमें मैंने दो बेड रखे हैं और कारपेट लगा के रखा है। तो ये बेस मुझे बहुत पसंद आया और तुम्हें कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना। इसी के साथ इस वीडियो को हम लोग यहीं तक रखेंगे। मैं तुम्हें मिलूंगा Minecraft के अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।